आज मैं आपके साथ शेयर करूए एक हेल्दी और टेस्टी पराठी की रस्पी इसको मैंने कच्छे पपीते से बनाया है वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर कीजिएगा चली सुरू करते हैं यह मैंने दो कटोरी गहों का आठा लिया है इसमें हम 3-4 बड़े चमच पर दाल देंगे और एक चमच नमक डाल देंगे और फिर समीक को अच्छे से मिच्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका सॉफ्ट डो बना लेंगे पानी थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे अ कच्च पाप में लाए है इसे और च्षेल जाऊ लिए को ऑपर काट जू हो शहटां दो अगर अगर काट करका दे शहाल सकते हैं greater ओसे इसे मचेशा च्नच में पकट शचेल जाएगा जूप आसान भी रहता है और यह जो बीज पार्त होता है इसको खुुरच कि हटा देंगे जो बीज होंगे वह भीए ता देंगे तो यह दिखी मैं ने नमक डालने इसको मैंने कपड़े में रख दिया है, नमक डालने से इसमें जो जूस होगा, वो आराम से छोड़ देगा, तो हमारे पराठे अच्छे से बनेंगे, और जो कच्छे पपीते की कड़वाट होगी, वो भी निकल जाएगी, तो ये देखे, पानी सारा निकल गया है, अब हम प लैसून लिया है जो हरे वाली पत्ती वाली होते हैं और इसके साथ हम एक प्याँ कार डालेंगे, और इसको थोड़ा साथै कर लेंगे, अब हम डालेंगे अदर जमश हल्दी, अदर जमश alam恐li, आदर जमश दल्याव मुश्वाडर, आदर जमश लालमर्यिश पारडर पामच अरब जीर एक चमच और नमख बोनगे पनख सकते हैं मous देंग एक चमच नमक चंब हमच दलें सकते हैं एकदम ड्राई होने तक इसको भून लेना है और इसके बाद हम थोड़ा सा ढख के इसको पका लेंगे जिससे इसमें कच्छा पन ना रहे है तो यह देखिए स्टफिंग हमारी तेयार हो गई है गैस को आफ कर देते हैं और इसमें हम धनिया की पत्ती कटी हुई डाल देंगे और मिक्स कर देंगे और इसको निकाल के ठंड़ लेंगे देखिए अब हमारी स्टफिंग भी तयार है और दों में से अब हम लोई काट लेते हैं एक पड़े नीबू के साइज की आ असारी लोई हम इस तरह से काट लेंगे और फिर इसको हम थोड़ा सा गोल करके पर्थन लगाके इसको हम इस तरह से katoori नुमा बना लेंगे और इसमें हम stuffing जितनी आसके आराम से इसको भरके और थोड़ा सठ अंदर कोcken प्रेश करके जो बाहर dough है उसको हम उपड़ लियाएंगे इस तरह से दबा दबा के और क्मेश करें के बंद कर देंगे अक गुमा के इस तरह से दबा के और फिरस लगा करने इस ही собादे अर परत्ण लगा लेंगे और इसको बेल लेते हमें जीन करकें तुर। स्टफिंग हमारी गेली नहीं है और बिल्कुल भी पराठे से बाहर नहीं निकला है गैस पे मैंने तवा गरम होने के लिए रख दिया था अब हम तवा पे पराठे को डाल के इसको सेंक लेंगे तो एक तरब से जब थोड़ा सा सेंक जाएगा इसको पलट के इसमें गी या ओ बाल लगा के इसको उलट पलट के अच्छा सा बहुन लेएगे ये निकी हैं हमारा पराठा कितना अछा बन रहा है और फूल के भी तैयार हो गया ये देखिए और ये पराठा अप एक बार बनाएए बहुत ही टीस्टी लगता क्यों ये द टे हैं एक पराठा सी士 गया हन तो देखिए हमारे इतने पराठे बनकर तयार होके हैं इसको आप अचार या सब्जी के साथ सर्फ करिए बहुत ही टेस्टी लगेंगे इसको देखिए मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कितने अच्छा बना है और मसाला भी प्रॉपर इसमें भरा हुआ है यह देखिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा चैनल पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बगल में नोटिफिकेशन वाला आएगा उसे जरूर प्रेस कीजिए जिससे आने वाली लेटेस्ट लेटेस्ट वीडियो